का इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं अब कमिंग जॉमी मी ए4 का एक लाइब पोश्टर रिवील हुआ है जिससे ये कन्फर्मिशन मिलता है कि अब कमिंग जॉमी मी ए4 जो के इंडिया के अंदर हम लोग बहुत चल्दी देखने को मिलेगा प्राइसिंग बे बहुत सारे latest update निकल के आ चुके हैं और इस phone का specs almost confirm हो जुगा है तो वीडियो बहुत ज्यादे इंट्रेस्टिंग होने वाला है अगर आप लोगों को जॉमी में 4 के बारे में फुल डीटेल में जानना है आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए थोड़ा से भी इस वीडियो को थोड़ा से भी skip करोगे तो बहुत सारे features जो कि आप मिस कर जाओगे बहुत सारे information मिस कर जाओगे तो इसलिए आप इस वीडियो को थोड़ा से भी skip नद कीजिए पूरा एंड तक देखिए तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को without wasting any more time let's jump into the video स्टार्ट करते हैं feature और इस phone के detail spec से डिस्प्ले के बारे में बात करते हैं 6.67 इंच का डिस्प्ले इस phone के अंदर देखने को मिलेगा डिस्प्ले almost confirm हो चुका है full HD plus का resolution देखने को मिलेगा डिस्प्ले में super AMOLED का panel देखने को मिलेगा और डिस्प्ले में 120Hz या फिर 90Hz का refresh rate देखने को मिलेगा पर ज्यादा चाहस है कि 90Hz का refresh rate इस phone के अंदर देखने को मिलेगा और डिस्प्ले में एक single punch hold cut out होने वाला है यूकि top left corner में shift किया गया है और in display fingerprint scanner इस phone के अंदर देखने को मिलेगा performance के बारे में बात करते है snapdragon 730G chipset इस phone के अंदर देखने को मिलेगा chipset almost confirm हो चुका है chipset 2.3GHz पे clock है RAM के बारे में बात करते है 6GB, 64GB, 6GB 128GB और 8GB, 128GB और ये phone Android 11 के साथ आने वाला है और NFC का support इस phone के अंदर देखने को मिलेगा camera के बारे में बात करते है तो quad rear camera setup इस phone के अंदर देखने को मिलेगा camera setup almost confirm हो चुका है जहां पर primary camera देखने को मिलेगा 64MP का followed by 16MP ultra wide angle lens followed by 8MP daily photo lens followed by 5MP depth sensor rear के side में camera हम लोग को बहुत अच्छे देखने को मिल रहा है बात करते है front selfie camera के बारे में SupPoint में देखने को मिलेगा 44MP AI Selfie Camera Brent में भी अम लोग को latest Selfie Camera इस phone के आंदर देखने को मिलेगा बैटरी और charging के पारे में बात करते है 5200mAh बारे HER battery इस phone के आंदर देखने को मिलेगा Е largest phone का confirm हो चुका है और ऐसे बैटरी यार इस फोन के अंदर हम लोगो बहुत अच्छा देखनी को मिल रहा है चार्जिंग के लिए 27 weight का एक फास्ट चार्जर इस फोन के अंदर देखनी को मिलेगा फास्ट चार्जर भी इस फोन के बॉक्स में ही देखनी को मिलेगा और Type-C port और 3.5 mm का उडियो जैके इस फोन के अंदर देखनी को मिलेगा प्राजिंग के बारे में बात करते हैं तो अपकमिंग Xiaomi Mi A4 का एकस्पेक्टेड प्राजिंग है 12-15 रुपे के रेंज में 12,000 से 15,000 रुपीस के रेंज में इस फोन का प्राजिंग अल्मॉस्ट कंफर्म हो चुका है तो अगर आप लोग इस फोन के लिए वेट करना चाहते हैं तो वेट कर सकते हैं क्योंकि मेड रेंज के प्राजिंग में बहुत अच्छे स्पेक्स ओफर कर रहा है और यार इतना कम प्राजिंग में बहुत अच्छा डिस्पले, बहुत अच्छा प्रोसेसर, बहुत अच्छा कैमरा और बहुत अच्छा बैटरी देखने को मिल रहा है तो अगर आप लोग रियली में ZOMIE ME A4 के लिए वेट करना चाते हैं तो वेट कर सकते हैं क्योंकि मेड रेंज के प्राजिंग में बहुत अच्छे स्मार्टफोन होने वाला है ZOMIE ME A4 रिलीज डेट के बारे में बात करते हैं तो अपकमिंग ZOMIE ME A4 का एक्सपेक्टेड रिलीज डेट है में के मेड तक या फिर जून के फर्ष्ट वीक पे तो इस फोन का रिलीज डेट भी बहुत सामने आ चुका है तो अगर आप लोग ZOMIE ME A4 के लिए वेट करना चाहते हैं तो वेट कर सकते हैं क्योंके इस फोन का रिलीज डेट बहुत सामने आ चुका है अगर आप लोगों को ये वीडियो इंट्रेस्टिंग लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए इस वीडियो पर एम रखते हैं 1000 लाइक का मुझे पता है अगर आप लोग चाहोगे तो जरूर से complete हो जाएगा तो अभी तक लाइक निके हैं तो क्या कर रहे हैं लाइक कर दीजिए सेर कर दीजिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड लोगों के साथ और चानल पर अगर नहे हैं तो क्या कर रहे हैं चानल को भी सब्सक्राइब कर लिजिए पास वाले बेल नोडिफिकेशन को इनेबल कर लिजिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताइए बेस्ट पार्ट अब इस वीडियो तो मैं मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो